हेलो बच्चों, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब लोग? मैं आप लोगों को human resource management या फिर Managing Human Resources पढ़ा रही थी। इससे प्रीवियस वीडियो में आपने पढ़ा था कि जॉब एनालिसिस क्या होता है, कार्य विश्लेषण के बारे में हमने पढ़ा था। आज की वीडियो में उसका नेक्स्ट चैप्टर जो चैप्टर 4 है आप लोगों का, भर्ती एवं चयन, Recruitment and Selection, उसके बारे में पढ़ेंगे। तो वीडियो शुरू करते हैं, लेकिन शुरू करने से पहले आपको क्या करना है, वीडियो को लाइक कर देना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है और फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर भी कर देना है। आइए शुरू करते हैं। भर्ती एवं चयन, Recruitment and Selection, बहुत ही कॉमन वर्ड है, हम सब लोग इन वर्ड से को जानते हैं अच्छे से, लेकिन अब हम इसे डिटेल में समझते हैं कि भर्ती क्या होती है और चयन क्या होता है। देखने में दोनों शब्द एक जैसे हैं, लेकिन जो शब्द हैं दोनों ही अलग-अलग हैं। एक के बाद ही दूसरा आता है और एक निगेटिव होता है, दूसरा पॉजिटिव होता है। अब कौन सा पॉजिटिव होता है, कौन सा निगेटिव होता है, इसे हम आगे पढ़ेंगे। सबसे पहले आ जाएगा भर्ती, Recruitment क्या होता है। तो आपने ये तो पढ़ लिया अभी तक कि मानव संसाधन प्रबंध होता क्या है, उसमें हम प्लानिंग करते हैं, फिर हम ये देखते हैं कि जो जॉब्स होती हैं वो क्या है, उनका स्पेसिफिकेशन, किस व्यक्ति के लिए कौन सी जॉब चाहिए है, ये सारी चीज़ें हम देखते हैं। अब हमने ये तब सब ये सब समझ लेने के बाद अब हमें क्या करना है, हमें रिक्रूट भी तो करना है ह्यूमन रिसोर्सेज को। तो अब हम ये समझेंगे कि भर्ती क्या होती है। तो भर्ती क्या है, प्रबंध का एक बहुत ही महत्वपूर्ण कार्य हो जाता है। जो मानव संसाधन प्रबंध होता है किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में, किसी भी संस्था में बहुत इंपॉर्टेंट है सही कार्य पर सही व्यक्ति को रिक्रूट करना। तो भर्ती क्या हो जाएगी, किसी भी संस्था के लिए योग्य व्यक्तियों को खोजना, रिक्त पदों की जानकारी लेना और भर्ती के लिए आवेदन करने के लिए लोगों को क्या करना, प्रोत्साहित करना, ये हो जाता है आपका भर्ती। अगर हम बात करें इसकी Definition की, तो मैकफार्लैंड थे, उन्होंने क्या कहा था, भर्ती शब्द कंपनी के लिए योग्य कर्मचारियों को आकर्षित करने की प्रक्रिया से संबंधित है। ये किस तरह से योग्य कर्मचारी जो हैं वो आपकी कंपनी में आवेदन करें Recruitment के लिए या फिर भर्ती के लिए, क्या उनका चयन हो और वो वहाँ पर कार्य कर सकें, तो वो हो जाएगा भर्ती। एडवन बी फिलिप्पो ने जो Definition दी है कि भर्ती संभावित कर्मचारियों की खोज करने तथा उन्हें संगठन कार्यों के लिए आवेदन करने के लिए उत्प्रेरित करने की प्रक्रिया है। वही चीज़ आ रही है कि योग्य व्यक्तियों को खोजना, उस कंपनी में अप्लाई करने के लिए या फिर आवेदन करने के लिए प्रोत्साहित करना, ये हो जाएगा भर्ती। अब अगर हम बात करें कि भर्ती की विशेषताएं क्या होती हैं, कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ Recruitment, तो पहली क्या हो जाएगी कि मानव संसाधन प्रबंध का एक अभिन्न अंग है और यह मानव संसाधन प्रबंध का प्रमुख कार्य भी है। भर्ती करना जो है किसी भी संस्था के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर सही का व्यक्ति नियुक्त नहीं किए जाएंगे तो वो संस्था आगे नहीं बढ़ पाएगी, ना ही उसके कार्य सही ढंग से हो पाएंगे। नेक्स्ट आ जाएगा भर्ती संगठन में निरंतर चलने वाली सुव्यवस्थित प्रक्रिया है और यह नौकरी तलाश करने वाले लोगों को आकर्षित करने की प्रक्रिया है। आपने देखा होगा कि जब भी प्राइवेट सेक्टर में हो या गवर्नमेंट सेक्टर में, प्राइवेट सेक्टर में वैसे ज़्यादा होता है, न्यूज़पेपर में काफ़ी इम्प्रेसिव और काफ़ी अट्रैक्टिव विज्ञापन निकाले जाते हैं। अगर आप ध्यान दीजिएगा तो बहुत ही अट्रैक्टिव होते हैं, इससे कि क्या होगा, आप मोटिवेट होते हैं उस संस्था में अप्लाई करने के लिए या डालने के लिए फॉर्म को। फिर आता है भर्ती मानव संसाधन आपूर्ति के विभिन्न स्रोतों का पता लगाती है।
भर्ती से ये पता चलता है कि कितने स्रोत हैं। आप इससे पहले मैंने पढ़ाया था कि दो तरह के होते हैं, एक आंतरिक होते हैं, दूसरे बाह्य होते हैं। तो मेनली जो भर्ती होती है वो बाह्य स्रोतों को ज़्यादा आकर्षित करती है कि किस तरह से आउटसोर्सिंग से हम लोगों को अपने यहाँ रिक्रूट कर सकते हैं। बाहरी लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा, जैसे कि कुछ कंपनीज ऐसी हैं जिसमें जॉब करने के लिए अगर आपको चांस मिलता है तो आप लोग फ़ौरन ही अप्लाई, फ़ौरन ही क्या करेंगे, वहाँ पर ज्वाइन करेंगे। जैसे कि हम बात करें माइक्रोसॉफ्ट है या फिर एप्पल है या फिर गूगल है, इन जगह पर क्या होगा, आप तुरंत ही अप्लाई करने के लिए मोटिवेट होते हो कि आप, कि आपको पता होता है कि ये कंपनीज़ क्या है, काफ़ी अच्छी कंपनीज़ है जहाँ पर आपको अच्छी सैलरी भी मिलती है और आगे बढ़ने के आपके पास चांसेस भी बहुत होते हैं। फिर आता है भर्ती एक सकारात्मक प्रक्रिया। मैंने अभी बताया था आपको कि एक निगेटिव है, दूसरी पॉजिटिव है। जो भर्ती होती है वो पॉजिटिव है क्योंकि वहाँ पर जितने भी लोग चाहें, अगर आपके पास योग्यताएं हैं जो भी उस वैकेंसी के लिए निकली हैं वो योग्यताएं आप रखते हैं तो आप उसमें फॉर्म को भर सकते हैं, आपको फॉर्म भरने से कोई भी नहीं रोकता है। इसलिए ये एक क्या है, पॉजिटिव है, सकारात्मक व्यवस्था है। फिर आ जाता है भर्ती स्वभाव से आशावादी है और यह कार्य के लिए इच्छुक व्यक्तियों के दिमाग में रोजगार प्राप्ति के लिए आशा की किरण विकसित करती है। यहाँ पर क्या होता है कि आप जो भी वैकेंसीज आती है अगर आप उसके लिए योग्य होते हैं तो वहाँ पर आप वैकेंसी में अप्लाई करते हैं, तो वहाँ पर क्या होता है, एक आशा ही तो रहती है, एक होप रहती है कि आपको यहाँ पर जॉब मिल जाएगी। इसलिए क्या कहा गया है कि ये एक आशावादी है। फिर आता है भर्ती चयन, प्रशिक्षण, पदस्थापन, पदोन्नति आदि की प्रक्रिया का प्रारंभ कराती है। तो यहाँ पर चयन की अगर हम बात करें, ऐसे भी हम इसे डिटेल में पढ़ेंगे, तो चयन की अगर हम बात करते हैं, पहले आप फॉर्म अप्लाई करते हैं, वैकेंसीज आती हैं, आप फॉर्म अप्लाई करते हैं वहाँ पर, तो वो क्या कहलाता है, भर्ती कहलाएगी। उसके बाद क्या होता है कि उन फॉर्म्स में से अगर रिटर्न एग्जाम होना है या मेरिट बेसिस पे होना है, मेरिट बेसिस पे अगर होना होता है तो क्या होता है, मेरिट बनती है। जितने भी जो है टॉप होंगे, टॉप फिफ्टी, टॉप हंड्रेड, जितने भी उनको चाहिए होंगे उसी के अकॉर्डिंग वो रिक्रूट कर लेते हैं, तो वो हो जाता है चयन। अगर आपका रिटर्न एग्जाम होना है, इंटरव्यू होना है, तो उसके लिए अलग शॉर्ट लिस्ट किया जाएगा, रिटर्न एग्जाम होगा, फिर इंटरव्यू होगा, उसके बाद चयन किया जाएगा। तो फॉर्म तो लाखों पड़ते हैं, भर्ती प्रक्रिया इसलिए सकारात्मक कही जाती है कि फॉर्म तो लाखों की संख्या में पड़ते हैं। अगर गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें, कोई वैकेंसी आती है तो लाखों फॉर्म पड़ जाता है, तो क्या हो जाता है, वो सकारात्मक हो जाती है। लेकिन उसमें से कुछ ही व्यक्तियों का क्या होता है, रिटर्न क्लियर होगा, उसके बाद उसमें से भी कुछ व्यक्तियों का इंटरव्यू क्लियर होगा जिसमें उनको जॉब मिलती है। तो जो चयन किया जाएगा वो क्या हो जाता है, निगेटिव हो जाता है। क्यों? क्योंकि वहाँ पर बहुत से बच्चे या बहुत से व्यक्ति क्या होते हैं, छूट जाते हैं, रह जाते हैं, तो वो नकारात्मक है। और ये क्या हो जाएगा, सकारात्मक है और आशावादी है। और जो भर्ती ही होती है वही बेस बनती है आगे चयन का, या फिर प्रशिक्षण देने का, ट्रेनिंग दी जाएगी या फिर उसको प्रमोशन दिया जाएगा, इन सारी चीज़ों का। फिर आता है भर्ती का उद्देश्य नौकरी तलाश करने वालों को संभावित प्रत्याशियों का एक निकाय तैयार करना है कि जो व्यक्ति जॉब सीकर्स हैं, जिनको जॉब चाहिए है, उनके लिए क्या करती है, एक प्लेटफॉर्म की तरह कार्य करती है भर्ती। भर्ती योग्य व्यक्तियों की खोज की एक प्रक्रिया है। भर्ती में व्यक्तियों को आवेदन करने के लिए प्रेरित एवं प्रोत्साहित किया जाता है और साथ ही भर्ती वर्तमान व भावी दोनों प्रकार की आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए की जा सकती है। कभी-कभी वर्तमान में होते हैं या आपने देखा होगा कि वेटिंग लिस्ट रहती है इन फ्यूचर अगर आवश्यकता पड़े तो वहाँ पर जो भी कैंडिडेट्स होते हैं उनको बुलाया जा सकता है। तो ये हो जाती हैं भर्ती की विशेषताएं। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा कि भर्ती क्या होती है। अब देख लेते हैं कि जो भर्ती होती है उसके सोर्सेस कौन से होते हैं, कौन से स्रोत होते हैं। मैंने पहले आप लोग को बताया था कि दो तरह की हो जाएगी, एक हो जाएगा इंटरनल, दूसरा हो जाएगा एक्सटर्नल, आंतरिक स्रोत और बाह्य स्रोत। आंतरिक स्रोत से क्लियर हो रहा है कि जो संस्था यानी कि जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके अंदर ही से ही आपकी Recruitment होती है। तो उसमें पहला क्या जाएगा, वर्तमान कर्मचारी पदोन्नति एवं स्थानांतरण, यानी कि जो आपके वर्तमान में ही जो कर्मचारी होते हैं उन्हीं को प्रमोशन दे दिया जाता है या फिर एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रांसफ़र कर दिया जाता है। दूसरा जाएगा पूर्व के कर्मचारी, जो आपके फॉर्मर एम्प्लॉयज़ होते हैं उनको ही आप बुला करके वापस उन्हीं को उस उस पर रख लेते हैं, जिससे कि आसानी से वो कार्य अनुभव भी होता है उनके पास और उस कार्य को अच्छे से जानते भी हैं तो आसानी से वो कार्य को कर सकते हैं। फिर आ जाएगा कर्मचारियों द्वारा आरोपण करना। इसमें यह रहता है कि रेफरेंस हो जाएगा, समझ लीजिए कि जो भी कर्मचारी हैं उन्हें पता चल रहा है कि कोई पोस्ट खाली है तो उनके जो भी सगे संबंधी या परिचित व्यक्ति होते हैं वो उनको वहाँ पर रखवा सकते हैं। फिर आ जाएगा पूर्व के आवेदनकर्ता, जो पहले से किसी ने वहाँ पर एप्लीकेशन दी होती है या फिर अपनी सीवी वगैरह भेजी होगी तो उन व्यक्तियों को रिक्रूट कर लिया जाता है। ट्रेनी जो वहाँ पर ट्रेनिंग ले रहे होते हैं उन व्यक्तियों को। सेवा वृद्धि एक्सटेंशन ऑफ सर्विसेज, यानी कि किसी की जो सेवा का अगर चालीस साल या बीस साल है तो उसकी सेवा को बढ़ा दिया जाएगा। या फिर ऋण सेवाएं, लैंड सर्विसेज, इस तरह से हो जाती है आंतरिक स्रोत या फिर आंतरिक भर्ती। फिर आ जाएगा बाह्य स्रोत, जिसमें आ जाएगा एडवर्टाइजमेंट, सबसे इंपॉर्टेंट है विज्ञापन। आपने न्यूज़पेपर में देखा होगा, टीवी पर देखते होंगे, या फिर अब तो ऐप्स हैं, अलग अलग तरह की ऐप्स आ रही हैं, उनमें आप देखते होंगे, नौकरी डॉट कॉम है, ये सारी ऐप्स हैं जिस पे भी वैकेंसीज आती है, एडवर्टाइजमेंट होता है, आप उसके थ्रू भी क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं देख करके। फिर आ जाएगा रोजगार नियोजन सार्वजनिक एवं निजी, employment exchange public and private. तो यहाँ पर भी जो एम्प्लॉयमेंट एक्सचेंज होती है अलग जहाँ पर बनी होती है उसके में भी आप एनरोलमेंट करवा करके आपको सूचनाएं मिलती हैं, जो भी आपकी क्वालिटीज़ होती हैं, जो भी एबिलिटीज़ हैं, क्वालिफिकेशन है, उसी के अकॉर्डिंग। फिर आ जाता है शैक्षिक संस्थाएं एवं अहाता भर्ती, educational institution and campus recruitment. आपको पता ही होगा जो अच्छे इंस्टीट्यूट होते हैं वहाँ पर कैंपस सिलेक्शन होता है। टाइम टाइम पर क्या होता है वहाँ पर जो है रोज़गार मेला लगता है जिसमें बड़ी बड़ी कंपनीज आती हैं, तो वहाँ पर भी इंटरव्यू आप दे सकते हैं और आपका सिलेक्शन हो सकता है। फिर आता है कारखाना गेट, फैक्ट्री गेट। जो कारखाना गेट यानी कि फैक्ट्री गेट पर होती है तो उसमें जो श्रमिक रखे जाते हैं वो या फिर आकस्मिक कैजुअल लेबर कहिए या फिर उन्हें हम अनस्किल्ड लेबर भी कह सकते हैं कि जब जो है कुछ ऐसे कार्य होते हैं जिसके लिए किसी विशेष योग्यता की ज़रूरत नहीं होती, आवश्यकता नहीं होती, तो वहाँ पर इस तरह के श्रमिकों को बस जैसी आपको आकस्मिक आवश्यकता है उसी के थ्रू आप आसानी से उन्हें रख लेते हैं। उसके लिए कोई स्पेशल इंटरव्यू है या फिर कोई हाँ एग्ज़ाम है या कुछ भी इस तरह का नहीं कराया जाता। तो इसमें अगर हम एग्जाम्पल की बात करें, जैसे ईंट भट्टा है, भवन निर्माण है, इसमें जो कारीगर काम कर रहे हैं, व्यक्ति कार्य कर रहे हैं, उनकी बात यहाँ पर की जा रही है। फिर आ जाता है ठेकेदार एवं दलाल, कॉन्ट्रैक्टर एंड जॉबर्स। तो यहाँ पर जो कॉन्ट्रैक्टर्स होते हैं, दलाल होते हैं, ये समझ लीजिए बिल्कुल मीडिएटर का काम कर रहे होते हैं, जॉब सीकर्स हैं, जॉब ढूंढ रहे हैं और जो भी कंपनी है उनके बीच में ये क्या करते हैं कि एक निर्धारित राशि जो होगी वो लेते हैं कमीशन के तौर पर आपको जो है वहाँ तक पहुँचाने के लिए मीडिएटर का काम करते हैं। फिर आ जाता है श्रम संघ, ट्रेड यूनियन। ट्रेड यूनियन भी एक बाह्य भर्ती का ही साधन होती हैं, जिनके ज़रिए भी आप आसानी से किसी भी अच्छी जगह पर जो भी व्यक्ति है, जो जो उसकी क्वालिटीज़ है उसके अकॉर्डिंग जॉब को पा सकता है। फिर आ जाता है पेशेवर संघ, प्रोफेशनल एसोसिएशन। इसमें ये रहेगा कि ये एक अच्छा माध्यम होता है, यहाँ पर अलग अलग जो वो संघ होते हैं, अलग अलग प्रोफेशंस होते हैं, उसमें क्या रहता है अपनी एक फर्म सी खोल लेते हैं, उन फर्म के थ्रू भी क्या होगा आपको जॉब आसानी से मिल जाती है। इससे अगर हम बात करें व्यावसायिक शिक्षा संस्थान है, भारतीय मेडिकल संस्थान है, national institute of personnel management है, ये सारे आ जाएंगे इसमें। दूसरे संगठन से प्रतिनियुक्ति, तो यहाँ पर रहता है कि कोई विशेष प्रकार की जो योग्यताएं रखने वाले व्यक्ति होते हैं या कुशल व्यक्ति हैं, उनकी नियुक्ति जो होगी वो विशेष कार्यों के लिए निश्चित समय के लिए दूसरे संगठनों से भी हम हायर कर सकते हैं। ये हो जाता है जो मानव संसाधन भर्ती होती है उसके बाह्य स्रोत। इसके अतिरिक्त तो और भी आते हैं, जैसे सलाहकार है, अधिग्रहण है, विलय है, प्रतियोगी परीक्षाएं हैं, नियोजन एजेंसीज हैं, वर्तमान कर्मचारियों की सिफारिशें हैं, ये सब भी क्या होते हैं बाह्य स्रोत ही बनते हैं भर्ती की। अब हम पढ़ेंगे नेक्स्ट कि भर्ती प्रक्रिया क्या होती है, प्रोसेस ऑफ Recruitment. तो भर्ती प्रक्रिया जो होगी उसमें आपके कई चरण होते हैं या कहें कि कई जो स्टेप्स होते हैं, उसके बाद हम भर्ती की प्रक्रिया को पूरा कर पाएंगे। तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट हो जाता है कि किस तरह के संगठन के लिए हम कर रहे हैं और कितनी मात्रा में कर रहे हैं। उसके बाद हम डिसाइड करते हैं कि उसकी जो प्रक्रिया होती है वो किस तरह या कितने चरणों में की जाएगी। सबसे पहला जो आ जाएगा इसका स्टेप हो जाता है भर्ती नियोजन का निर्माण, फॉर्मुलेटिंग Recruitment प्लान। सबसे पहले ये डिसाइड किया जाता है कि जो भी हम भर्ती कर रहे हैं, जिन भी पदों के लिए करना चाह रहे हैं, उसकी प्रक्रिया क्या होगी। तो इसमें सबसे इंपॉर्टेंट दो चीज़ की जाती हैं। पहले कार्य का विश्लेषण किया जाता है कि किस कार्य के लिए हम जो है Recruitment करना चाह रहे हैं, एनालिसिस किया जाएगा जिसमें आपका जॉब डिस्क्रिप्शन और जॉब स्पेसिफिकेशन ये दोनों चीज़ें की जाती हैं। और फिर किया जाएगा वर्तमान कर्मचारियों का पुनरावलोकन कि उस कार्य के लिए कितने कर्मचारी हमारे पास उपलब्ध हैं, भविष्य में भी कितने कर्मचारियों की आवश्यकता होगी। फिर आता है भर्ती नीति का विकास, डेवलपिंग Recruitment स्ट्रैटेजी। ये स्ट्रैटेजी बनाई जाती है कि किस तरह से भर्ती को किया जाना है। इसमें होता है कि प्रक्रिया को कहाँ, कैसे और कब किया जाएगा, इसकी एक स्ट्रैटेजी बनाई जाएगी। फिर आ जाएगा थर्ड, खोज प्रक्रिया का निर्धारण, डिटरमाइनिंग सर्च ऑपरेशन, कि किस तरह से की जाएगी, जिसमें आपका आता है कि आंतरिक सोर्स से होगी या फिर बाह्य सोर्स से होगी। वो क्या होते हैं सोर्सेज, वो मैंने पहले ही आप लोग को बता दिया है। उसके बाद आ जाता है जांच प्रक्रिया का निर्धारण, डिटरमाइनिंग स्क्रीनिंग प्रोसेस। ये सब डिसाइड कर लेने के बाद जो हमारा चौथा कदम होता है उसमें हम ये देखते हैं कि जो कार्य विशिष्टीकरण हमने बनाए थे, जॉब स्पेसिफिकेशन देखा था, उसके आधार पर उस व्यक्तियों में जिन व्यक्तियों को हम जो नियुक्त करना चाहते हैं उनमें क्या योग्यताएं होनी चाहिए, उनके गुण क्या होने चाहिए, किस तरह की प्रतिभा वाले होने चाहिए, उन आवेदकों की छंटनी की जाती है। जब उन्होंने आवेदन कर लिया है उसके आधार पर हम जो जैसी रिक्वायरमेंट हमारी होंगी संस्था की, उसके आधार पर जो आवेदन होते हैं उनकी छंटनी की जाती है। फिर आ जाता है प्रबोधन एवं पुनर्वेशन, मॉनिटरिंग एंड फीडबैक। इसमें क्या रहता है, ये अंतिम कदम होगा और यहाँ पर जो होता है भर्ती की प्रक्रिया का मूल्यांकन किया जाता है। इसमें ये देखा जाता है कि जो भर्ती प्रक्रिया हमने डिसाइड करी है ये जो मानव संसाधन प्रबंधन के उद्देश्य हैं उनको पूरा कर पा रही है या फिर नहीं कर पा रही है, और यदि किसी प्रकार की कोई कमी होती है तो उसको दूर किया जाता है। तो ये हो जाती है पूरी एक भर्ती के प्रोसेस। इस प्रोसेस के बाद ही हम किस प्रोसेस पे जाते हैं, वो हो जाएगा सिलेक्शन या फिर चयन की प्रोसेस आ जाती है, जो कि आप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे कि चयन क्या होता है, सिलेक्शन क्या होता है, उसकी प्रोसेस क्या होगी, विशेषताएं, भर्ती एवं चयन में अंतर क्या होगा, ये आप नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। आज की वीडियो में इतना ही। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड्स साथ वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.